Welcome to E N G ninety nine classes. दोस्तों, ये है black book का सीरीज, सिर्फ synonyms है जो लगभग वही पंद्रह सौ प्लस में है। आइए शुरू करते हैं। ये 2022 एडिशन है। ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट. पहला है एब्रीविएट। एब्रीविएट इट मीन्स होता है संक्षिप्त करना। क्या होता है? संक्षिप्त करना, छोटा करना, ठीक है। शॉर्टन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शॉर्टन। नेक्स्ट है एब्डिकेट। एब्डिकेट मतलब होता है त्यागना, छोड़ देना। उसका सिनो हो जाएगा अबेंडन। नेक्स्ट है एबेटर। एबेटर मतलब होता है अपराध में सहयोगी। क्या हो जाएगा? अपराध में सहयोगी, जो हथियार देता हो या उसके रिलेटेड जो पैसा वैसा देता हो अपराध को, उसको उस तरह के सहयोग को बोलते हैं अपराध में सहयोगी। उसका सिनो के क्या हो जाएगा? ये कंप्लीट हो जाएगा। एबिलिटी। एबिलिटी मतलब होता है योग्यता, योग्यता, क्षमता, उसी को बोलते हैं कैपेसिटी। क्या हो जाएगा इसका synonyms? कैपेसिटी। एबलेज मतलब होता है जलता हुआ, उत्तेजित या भड़काने के सेंस में भी आता है कभी-कभी। एबलेज मतलब क्या होता है? जलता हुआ, यानी उकसाने के सेंस में होता, होता है, तो हो जाए फ्यूरियस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फ्यूरियस हो जाएगा। नेक्स्ट है एब्लूशन। एब्लूशन मतलब होता है स्नान। ये नाउन है यहाँ पे। क्या होता है? ओनली स्नान। उसके बाद हो जाएगा वॉशिंग। वॉशिंग मतलब ही होता है स्नान या किसी चीज़ को धोने के सेंस में आता है, ठीक है, एब्लूशन, ठीक है। एब्निगेशन। एब्निगेशन मतलब होता है अस्वीकार करना, रिजेक्ट कर देना। उसका सिनो हो जाएगा डेनियल। क्या हो जाएगा? डेनियल। एबनॉर्मल मतलब होता है असामान्य। एबनॉर्मल मतलब क्या होता है? असामान्य, जो विचित्र हो, थोड़ा सा अलग हो, जो नेचर से नहीं मिलता, उसी को बोलते हैं अननेचुरल। क्या बोलते हैं? अननेचुरल, अप्राकृतिक बोल सकते हैं, असामान्य बोल सकते हैं। एबनॉर्मल क्या हो जाएगा? अननेचुरल। नेक्स्ट है एबोर्ड। एबोर्ड मतलब होता है घर या आवास को बोलते हैं। उसका सीनो हो जाएगा ड्वेलिंग। क्या हो जाएगा? ड्वेलिंग, आवास, घर या रहने के कोई स्थान के सेंस में आता है एबोर्ड या ड्वेलिंग। क्या हो जाएगा? ड्वेलिंग। नेक्स्ट है एबोलिशन, उन्मूलन करना या समाप्त कर देना। क्या हो जाएगा? उन्मूलन करना या तो समाप्त कर देना, क्या बोलते हैं? एबोलिशन। नेक्स्ट है आ, इसका सीनो हो जाएगा कैंसिलेशन। क्या हो जाएगा? कैंसिलेशन मतलब रद्द कर देना, समाप्त कर देना, उन्मूलन कर देना। नेक्स्ट है एबोर्ट। एबोर्ट मतलब होता है बंद कर देना। क्या कर देना? एबोर्ट मतलब बंद कर देना, समाप्त कर देना, नष्ट कर देना। इसका हो जाएगा इंड। क्या हो जाएगा? समाप्त कर देना। क्या बोलते हैं? समाप्ति या अंत, अंत।
नेक्स्ट है एबॉर्टिव, निष्फल। एबॉर्टिव मतलब क्या होता है? निष्फल। इसका नेक्स्ट हो जाएगा, इसका सीनो हो जाएगा अनसक्सेसफुल। क्या हो जाएगा? अनसक्सेसफुल। नेक्स्ट है एब्रोगेट मतलब होता है रद्द कर देना। रिपेल मतलब भी होता है रद्द कर देना, ठीक है। एबोलिश मतलब भी होता है रद्द कर देना, कैंसिल करने के सेंस में है एब्रोगेट, ठीक है। एब्रप्टली मतलब होता है एकाएक, अचानक। क्या बोलते हैं? एब्रप्टली मतलब क्या होता है? अचानक या एकाएक। सडनली भी हो जाएगा इसका, क्या हो जाएगा? सडनली, अचानक होता है। इसका होता है एब्सोल्युटली मतलब बिल्कुल, पूर्ण, ठीक है। एब्सोल्युटली मतलब होता है बिल्कुल या पूर्ण, ठीक है। डिफिनेटली कहता है, निश्चित कह सकते हैं, निश्चित या बिल्कुल। क्या हो सकता है इसका synonyms? डिफिनेटली। क्या होता है? डिफिनेटली। नेक्स्ट है एब्जॉर्बिंग। एब्जॉर्बिंग मतलब होता है दिलचस्प, दिलचस्प हो जाएगा। एब्जॉर्बिंग मतलब क्या हो जाएगा? दिलचस्प। इनग्रोसिंग क्या हो जाएगा? इनग्रोसिंग क्या हो जाएगा? इनग्रोसिंग। एब्यूज मतलब होता है गाली। एब्यूज मतलब क्या होता है? गाली, यानी अभद्र बात भी बोलना होता है, ठीक है। डांटना भी होता है तो स्कॉर्न हो जाएगा, ठीक है, या हार्म हो जाएगा, वही गाली या मतलब अभद्र बात बोलना, ठीक है। नेक्स्ट है एबिस्मल। एबिस्मल मतलब होता है बहुत ख़राब या बेबुनियाद। एबिस्मल मतलब क्या होता है? बेबुनियाद या बहुत ख़राब के सेंस में आता है। बॉटमलेस हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बॉटमलेस, ठीक है। नेक्स्ट है एसेसरीज। क्या बोलते हैं? एसेसरीज मतलब होता है सहायक सामग्री। एसेसरीज होता है ना, एसेसरीज उस मोबाइल वोबाइल का पार्ट पुर्जा या गाड़ी का पार्ट पुर्जा वगैरह मिलता है, उसे बोलते हैं एसेसरीज, सहायक सामग्री, उसी को बोलते हैं अटैचमेंट। क्या बोलते हैं? अटैचमेंट, सहायक सामग्री। एकली मतलब होता है प्रशंसा करना। प्रेज मतलब ही होता है प्रशंसा करना, इसका सीन हो जाएगा, ठीक है। अकाउंटेबल मतलब होता है जवाबदेह। क्या होता है? अकाउंटेबल मतलब होता है जवाबदेह। आंसरेबल भी हो जाएगा इसका जवाबदेह। अकाउट्रीमेंट मतलब होता है, क्या बोलते हैं? अकाउट्रीमेंट उपकरण होता है। क्या होता है? उपकरण, ठीक है। इक्विपमेंट मतलब होता है उपकरण, जो मशीन से रिलेटेड हो, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो, उस तरह के सामान को बोलते हैं उपकरण। क्या बोलेंगे उसको? अकाउट्रीमेंट्स या इक्विपमेंट, उपकरण बोलते हैं। एक्रू मतलब होता है इकट्ठा करना।
एक्रू मतलब क्या होता है? इकट्ठा करना। एक्युमुलेट भी हो जाएगा या कलेक्शन भी हो जाएगा या कलेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे दिया हुआ है। क्या करना? एक्युमुलेट करना या कलेक्ट करना, ये दो बार पूछा गया है, यहाँ पे दिया हुआ रिपीटेशन कितना बार पूछा गया है। नेक्स्ट है एक्यूरेट। एक्यूरेट मतलब होता है शुद्ध या सही सही, ठीक है ना, शुद्ध या सही सही। प्रिसाइज, ठीक, या सही सही या शुद्ध भी कह सकते हैं, ठीक है। करेक्ट या एग्जैक्ट, ठीक है, इसका हो जाएगा एक्यूरेट। एक्यूरेट मतलब होता है प्रेज, प्रिसाइज, करेक्ट या एग्जैक्ट मतलब होता है ठीक या शुद्ध शुद्ध। नेक्स्ट है, ये छः बार पूछा गया है, वहाँ पर रिपीटेशन किया गया है। नेक्स्ट है एक्यूरेटली, शुद्धता से। क्या होता है एक्यूरेटली मतलब शुद्धता से। जो चार ऑप्शन देते हैं आजकल वो नाउन नाउन से मिलाना रहता है और एडजेक्टिव एडजेक्टिव से। मीनिंग तक लगभग लगभग किसी किसी का तो सेम सेम मिल जाता है, ठीक है ना। दयालु और उदार का सेम सेम मिल जाता है, बट वहाँ पे एडजेक्टिव और नाउन देखा जाता है कि किसका नाउन से नाउन synonym हो सकता है, एडजेक्टिव से एडजेक्टिव की synonyms हो सकता है। यहाँ पे देखिए एक्यूरेटली दिया हुआ है, जबकि एक्यूरेट ऊपर भी दिया हुआ है शुद्ध, ठीक है, एक्यूरेटली तो जब करेक्टली हो जाएगा। इसका भी यहाँ पे एडवर्ब बना के दिया हुआ है, ठीक है, एक्यूरेटली और ये हो जाएगा करेक्टली, एडवर्ब बना करके यहाँ दिया हुआ है। एक्यूज मतलब होता है अभियुक्त करना, क्या करना, अभियुक्त करना। इंडिकेटेड क्या बोलते हैं, इंडिक्टेड यानी दो, अभियुक्त मतलब होता है दोषी, एक्यूज मतलब होता है दोषी, किसी के ऊपर दोष लगाने के सेंस में आता है, जो अपराध किया उसको दोषी बोलते हैं, उसे बोलते हैं एक्यूज्ड। एक्यूज मतलब होता है इंडिक्टेड, क्या बोलता है, अभियुक्त। अचीव मतलब होता है पाना, कोई चीज़ प्राप्त करना होता है तो क्या बोलेंगे उसको, अचीव, एकम्प्लिश, एकम्प्लिश या सक्सीड। सक्सीड मतलब होता है हासिल करना या पाना, ठीक है, और ये कंप्लीश मतलब भी हो जाएगा पूरा करना या पाना, ठीक है। अचीव का सीनो हो जाएगा। एक्नॉलेजमेंट मतलब होता है अस-, अभिस्वीकृति, क्या बोलते हैं, अभिस्वीकृति। एक कंप्लीश मतलब होता है वो स्वीकार करने के सेंस में आता है ये, ठीक है ना, ये एक्सेप्ट करने के सेंस में आता है। कन्फर्मेशन क्या बोलते हैं, स्वीकृति या कन्फर्मेशन के सेंस में आता है। और अचीव का एक और सीनो यहाँ पे दिया हुआ है, ये कंप्लीश, पूरा करना, क्या होता है, पूरा करना। डबल डबल दे दिया है, कंप्लीश ऊपर भी दे दिया है, नीचे भी दे दिया है। एक्नॉलेजमेंट मतलब क्या होता है, अभिस्वीकृति या कन्फर्मेशन होता है, पुष्टि करना या स्वीकार करना। इक्विंट मतलब होता है परिचय, क्या बोलते हैं, एक्विंट मतलब क्या होता है, परिचय। इंट्रोड्यूस भी हो जाएगा इसका synonyms या फैमिलियराइज हो जाएगा, क्या बोलते हैं, फैमिलियराइज, क्या हो जाएगा इसका synonyms हो जाएगा। ये दो बार पूछा हुआ है यहाँ पे।
एक्विसेंट मतलब होता है बात मानने वाला या ट्रैक्टेबल, क्या बोलते हैं? ट्रैक्टेबल। एक्विसेंट बात मानने वाला या ट्रैक्टेबल बोलते हैं। इसका क्या हो जाएगा? ट्रैक्टेबल मतलब होता है वही बात मानने वाला, और ये एक्विसेंट मतलब ही होता है बात मानने वाला। एक्टिव मतलब होता है कार्यरत, फुर्तीला, सक्रिय कह सकते हैं, ठीक है ना, यानी बीजी भी दिया है यहाँ पे एक्टिव, यहाँ पे सेंस इसे कुछ और दे दिया है। यहाँ पे एक्टिव मतलब है कोई कार्यरत होता है, जो कोई काम में लगा हुआ है उसको बोलते हैं कार्यरत, जो एक्टिव है, ठीक है ना। डीएक्टिव है तो मतलब काम में नहीं है, एक्टिव मतलब वो काम में है। उस यहाँ के सेंस दिया है बीजी में, इसका मतलब हो गया कि वो काम में व्यस्त है, ठीक है। एक्चुएट मतलब होता है उकसाना, भड़काना किसी को होता है, क्या बोलता है? एक्चुएट मतलब होता है किसी को उकसाना या भड़काना, ठीक है। उसका सीन हो जाएगा मूव करना, क्या करना? मूव करना। अडेप्ट मतलब होता है अनुकूल बनाना किसी को, क्या बोलते हैं? अनुकूल बनाना, एडजस्ट करना किसी को। अनुकूल मतलब होता है पॉजिटिव वर्ड है ये, अडेप्ट करना, अनुकूल बनाना, तो उसका सीनो क्या हो जाएगा? एडजस्ट करना, क्या हो जाएगा? एडजस्ट करना। एडिक्वेट मतलब होता है पर्याप्त, एडिक्वेट मतलब होता है पर्याप्त। सफिशियंट मतलब ही होता है पर्याप्त, किसी के पास कोई धन दौलत या पैसा कोई सामान कोई ज़्यादा हो जाता है उसी को बोलते हैं पर्याप्त, यानी सफिशियंट या इनफ भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? सफिशियंट या इनफ भी बोल सकते हैं। एडियर मतलब होता है पालन करना, <clears throat> एडियर मतलब क्या होता है? पालन करना। कंप्लाई मतलब होता है वही पालन करना, फॉलो करना, उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? कंप्लाई करना या पालन करना, क्या बोलेंगे? एडियर। एडजस्ट मतलब होता है अनुकूल बनाना, एडजस्ट मतलब क्या होता है? अनुकूल बनाना, या अडेप्ट मतलब ही होता है वही अनुकूल बनाना, ठीक है। एडजस्टमेंट मतलब होता है सामंजस्य, किसी से तालमेल बैठाने को बोलते हैं सामंजस्य, एडजस्टमेंट, ठीक है। उसको बोलते हैं synonyms क्या हो जाएगा? उसका बैलेंसिंग हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बैलेंसिंग। यहाँ पे एडजस्टमेंट का हो जाएगा सामंजस्य, तालमेल बैठाना किसी के साथ, तो उसका हो जाएगा बैलेंसिंग। एडमोनिश एडमोनिशन मतलब होता है चेतावनी किसी को देना, क्या होता है? चेतावनी देना, उसका सीनो क्या हो जाएगा? वार्निंग हो जाएगा। एडुलेशन मतलब होता है चापलूसी, एडुलेशन मतलब ज़्यादा बड़ाई करना, हद से ज़्यादा किसी का प्रशंसा करना, चापलूसी करना, उसी को बोलते हैं एडुलेशन या फ्लैटरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्लैटरी या या एडोरेशन, क्या बोलते हैं? फ्लैटरी या एडोरेशन। नेक्स्ट यहाँ पे हो जाएगा आपका एडल्ट्रेट। एडल्ट्रेट मतलब होता है मिलावटी, क्या हो जाएगा? एडल्ट्रेट मतलब होता है मिलावटी। जैसे मार्केट में कोई मसाला वगैरह या कोई खाने पीने वाले चावल दाल वगैरह में यो कुछ और गलत चीज़ मिला देते हैं, उसी बोलते हैं मिलावटी करना। कंटेमिनेट करना है, क्या बोलते हैं? कंटेमिनेटेड, क्या कंटेमिनेटेड कर देना यानी मिलावट कर देना उसको।
कंटेमिनेटेड का मतलब होता है वहाँ पे दूषित करने के सेंस में भी आता है कभी-कभी। क्या बोलते हैं? कंटेमिनेटेड का मतलब होता है दूषित करना। यहाँ पे मिलावट करने के सेंस में दिया, एग्जैक्ट दिया हुआ है इसका synonyms एडल्ट्रेट का। उसके बाद एडवांटेज, एडवांटेजियस मतलब होता है लाभदायक। क्या बोलते हैं? एडवांटेजियस मतलब होता है लाभदायक, ठीक है। उसका हो जाएगा फेवरेबल। क्या हो जाएगा? सीन हो जाएगा, फेवरेबल हो जाएगा। एडवर्सरी मतलब होता है विरोध करना, किसी को विरोधी होता है। रिवल करना या अपोनेंट करना, क्या बोलते हैं? रिवल करना या अपोनेंट करना, उसकी प्रतिद्वंदी भी हो सकता है, विरोधी भी हो सकता है, उसको बोल सकते हैं अपोनेंट या रिवल। क्या हो जाएगा? एडवर्सरी का क्या हो जाएगा? नेक्स्ट है एडवर्स। एडवर्स मतलब होता है विपरीत, एकदम उल्टा, ठीक है। अनफेवरेबल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनफेवरेबल। एडवर्स का क्या हो जाएगा? अनफेवरेबल हो जाएगा। नेक्स्ट है एडवोकेट मतलब होता है किसी के समर्थन में उतरना या समर्थन करना, ठीक है, उसको हो जाएगा सपोर्ट करना। क्या हो जाएगा? सपोर्ट करना। नेक्स्ट है अफेक्शनेट मतलब होता है स्नेह, किसी से ज़्यादा लगाव होता है उसको बोलते हैं अफेक्शनेट। हाँ, सिम-, सिम्पथेटिक, क्या बोलते हैं? सिंपैथेटिक होता है, जैसे किसी का सिंपैथी जो होता है ना किसी का, तो किसी के प्रति सहानुभूति जताना होता है, ज़्यादा लगाव होता है किसी से, उसको बोलते हैं स्नेही बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अफेक्शनेट। सिंपैथेटिक, क्या बोलते हैं? सिंपैथेटिक। एफिक्ट मतलब होता है सताना, किसी को सताना, रुलाना, मतलब उसको होता है तंग करने के सेंस में आता है। एफ्लिक्ट क्या होता है? एफ्लिक्ट करना, क्या बोलते हैं? एफ्लिक्ट करना। एनवाय मतलब क्या हो जाएगा? किसी को नाराज करना, क्या करना? नाराज करना या सताना होता है, हो जाएगा किसी को। एग्रावेट मतलब होता है एग्रीगेट, सॉरी सॉरी एग्रीगेट मतलब होता है कुल हो जाएगा। क्या बोलता है? एग्रीगेट मतलब हो जाएगा कुल या टोटल कह सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? एग्रीगेट मतलब होता है कुल या टोटल। एजिटेटेड मतलब होता है व्यथित या परेशान। एजिटेट मतलब क्या होता है? परेशान या अपसेट मतलब होता है उदास या परेशान कह सकते हैं, ठीक है। एगोनी मतलब होता है कष्ट में, दर्द में, पीड़ा में होता है, ठीक है, वहाँ पर जाएगा पेन। पेन मतलब होता है दर्द और कष्ट और पीड़ा। एम मतलब होता है उद्देश्य या लक्ष्य होता है। एम मतलब क्या होता है? उद्देश्य या लक्ष्य। पर्पस मतलब ही हो जाएगा उद्देश्य या लक्ष्य, ठीक है। आइजल मतलब होता है गलियारा, क्या बोलते हैं? आइजल। आइजल मतलब होता है गलियारा, जो बड़े बड़े शहर में ये सब होता है गलियारा, पैसेज बोल सकते हैं। क्या बोलेंगे उसको? पैसेज। नेक्स्ट है आइजल, क्या बोलेंगे इसको? आइजल मतलब गलियारा, उसको बोलते हैं पैसेज, ठीक है। एलार्म मतलब होता है खतरे का संकेत। एलार्म मतलब क्या होता है? खतरे का संकेत। पैनिक मतलब ही होता है वही खतरे का संकेत।
कोई खतरे का संकेत या कोई सिंबल मिलना होता है उसे बोलते हैं अलार्म। ऑले मतलब होता है शांत करना। ऑले मतलब क्या होता है? शांत करना। उसको ना रिलीफ मतलब भी होता है शांत करना। कोई कष्ट और पीड़ा में उसको अगर शांत करते हैं उसके सेंस में शांत करना। ऑलिज मतलब होता है आरोप लगाना। ऑलिज मतलब क्या होता है? आरोप लगाना या चार्ज करना, उसको क्या बोलते हैं? चार्ज। किसी के ऊपर चार्ज करते हैं इसका मतलब आरोप लगाते हैं, क्या बोलेंगे? ऑलिज बोलेंगे। ऑलिविएट होता है कम करना, क्या बोलते हैं? ऑलिविएट। ऑलिविएट मतलब होता है कम करना। मिटिगेट मतलब होता है कम करना, ये मात्रा में किसी चीज़ को कम करते हैं उसको बोलते हैं, ठीक है। अलाउ मतलब होता है अनुमति देना, और परमिट मतलब ही होता है अनुमति देना या आज्ञा देना। एलूरिंग मतलब होता है आकर्षण या लुभाना, क्या बोलते हैं? एलूरिंग होता है, एलूरिंग ऑफर जो दिया जाता है ना, ठीक है ना, आकर्षक देना या लुभाना यानी अट्रैक्टिव हो जाएगा। एलूफ मतलब हो जाएगा अलग थलग करना, क्या बोलते हैं? एलूफ मतलब हो जाएगा अलग थलग। डिटैच मतलब होता है, डिटैच मतलब ही हो जाएगा अलग थलग करना। मैं यहाँ पे बताया था एलूफ क्या होता है। एलूफ, एलूफ मतलब होता है <clears throat> अलग थलग कर देना, यानी अलग अलग कर देना को बोलते हैं एलूफ। एलूफ मतलब होता है डिटैच। नेक्स्ट है अल्टर। अल्टर मतलब होता है बदलना, किसी को परिवर्तन किया जाता है उसको बदलते हैं, उसको बोलते हैं अल्टर। ट्रांसफॉर्म करते हैं, क्या बोलते हैं? ट्रांसफॉर्म करते हैं यानी उसको बदल देते हैं। नेक्स्ट है अल्टर, अल्टरेशन यानी फेर बदल, यानी इसी से बना हुआ है, क्या बोलते हैं? अल्टरेशन मतलब होता है फेर बदल, यानी मॉडिफिकेशन भी करते हैं, क्या करते हैं? फेर बदल कर देते हैं। नेक्स्ट है अल्ट्रुइस्ट यानी परोपकारी, जो दयालु हो उदार हो उसी को बोलते हैं परोपकारी बोलते हैं, यानी फिलेंथ्रोपिस्ट बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? फिलेंथ्रोपिस्ट। नेक्स्ट है एमलगम, क्या बोलते हैं? एमलगम मतलब होता है मिश्रण, क्या बोलते हैं? एमलगम मतलब होता है मिश्रण या उसको मिक्सचर बोल सकते हैं, इसका synonyms हो जाएगा मिक्सचर। नेक्स्ट है एमेंड। एमेंड मतलब होता है संशोधन, एमेंड मतलब होता है संशोधन, एमेंड का synonyms हो जाएगा अल्टर। अल्टर यानी संशोधन करना या उसमें कुछ चेंजिंग करना। नेक्स्ट है एमोरस। एमोरस मतलब होता है कामुक, मतलब थोड़ा सा निगेटिव सेंस है। कामुक जो गलत भावना को काम करने के लिए प्रेरित करता है, गलत काम के लिए, उसे बोलते हैं कामुक। क्या बोलते हैं? एमोरस। क्या बोलते हैं? एमोरस मतलब होता है इरोटिक, इसका सीनो क्या हो जाएगा? इरोटिक। एम्पलीफाई मतलब होता है बढ़ाना, एम्पलीफाई मतलब क्या होता है? बढ़ाना। मैग्नीफाई और बूस्ट दोनों हो जाएगा बढ़ाना। क्या होता है? एम्पलीफाई और एम्पलीफाई या मैग्नीफाई क्या हो जाएगा? दोनों हो जाएगा बढ़ाना। बूस्ट मतलब होता है बढ़ाना। एम्यूजिंग मतलब होता है मनोरंजन, क्या बोलते हैं? मनोरंजक। एम्यूजिंग मतलब होता है मन बहलाने वाला। लाउडेबल मतलब, लाफेबल मतलब होता है वही मनोरंजक या मन बहलाने का कोई स्रोत, क्या बोलते हैं? लाफेबल। नेक्स्ट है एंसेस्टर मतलब होता है पूर्वज या वंशज होता है, क्या बोलते हैं? पूर्वज या वंशज, क्या बोलते हैं? एंसेस्टर बोलते हैं। फोर फादर बोल सकते हैं, क्या बोलते हैं? फोर फादर। किसी की कोई वंश से रिलेटेड कोई होता है, उसकी मतलब रिलेशन होता है तो उसी को बोलते हैं फोर फादर या एंसेस्टर। एंगर मतलब होता है गुस्सा। एंगर मतलब क्या होता है? गुस्सा। डिस्प्लीजर मतलब होता है गुस्सा या नाराज कह सकते हैं। एंग्री मतलब होता है गुस्सा। और नेक्स्ट है यहाँ पे इनरेज्ड, क्या होता है? एंग्री या क्या हो जाएगा? एंग्री मतलब होता है गुस्सा और एंगर मतलब होता है गुस्सा या डिस्प्लीजर मतलब ही होता है गुस्सा, ठीक है, नाराज या गुस्सा कह सकते हैं। एंग्री मतलब ही होता है यहाँ पे गुस्सा या इनरेज्ड भी कह सकते हैं, गुस्सा या नाराज, क्या बोलते हैं? इनरेज्ड। नेक्स्ट है एंग्विश, क्या बोलते हैं? एंग्विश। एंग्विश मतलब होता है दुख या पीड़ा। एंग्विश मतलब क्या होता है? दुख या पीड़ा। एगोनी मतलब होता है वही कष्ट, दुख या पीड़ा। एक मतलब होता है दर्द, एक मतलब क्या होता है जैसे हेडेक, इसी से बना हुआ है हेडेक। एक मतलब होता है दर्द, सौरो मतलब होता है दुख या दर्द। नेक्स्ट है एनिहिलेट, विनाश। डिस्ट्रॉय मतलब ही होता है विनाश या उन्मूलन या ख़त्म या समाप्त कर देना, ठीक है, ठीक है, क्या कर देना? विनाश कर देना। क्या करना? एनिहिलेट मतलब हो जाएगा, एनिहिलेट का synonyms क्या हो जाएगा? डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इनवाई मतलब हो जाएगा, इनवाई क्या बोलते हैं? इनवाई मतलब झुझला देना। झुझला देना मतलब होता है कोई चीज़ मतलब चिढ़ाने के सेंस में है, यानी झुझला देना मतलब उसको इरिटेट करने के सेंस में। यहाँ पे दे दिया है इरिटेट, यहाँ पे, यहाँ पे इरिटेट मतलब होता है चिढ़ाने के सेंस में कह सकते हैं, ठीक है ना। इनवाई मतलब होता है झुझला देना, ऑफेंड करना, यानी इरिटेट यानी उसको चिढ़ाना, ठीक है ना। उसके बाद में एनोडाइन, एनोडाइन मतलब पीड़ानाशक होता है। पीड़ानाशक मतलब हो गया कोई चीज़ शांत करने वाला हो, राहत पहुंचाने वाला, उसे बोलते हैं पीड़ानाशक। यानी एनोडाइन मतलब क्या होता है? पीड़ानाशक, यानी बिनिन भी कह सकते हैं। बिनिन, बिनिन मतलब होता है राहत या राहत देने वाला या पीड़ानाशक भी बोल सकते हैं इसको।
एनोमेलस मतलब होता है असंग, असंगत या अजीब। क्या बोलते हैं? एनोमेलस मतलब होता है असंगत या अजीब या पेकुलियर भी बोल सकते हैं, विचित्र या अलग, असंगत बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? एमो एनोमेलस। एंटागोनिस्टिक मतलब होता है विरोधी, सब किसी का एक एंटागोनिस्टिक होता है, यानी अपोनेंट होता है, यानी उसका विरोधी होता है। क्या बोलेंगे? एंटागोनिस्टिक मतलब होता है विरोधी या अपोनेंट मतलब होता है विरोधी। एंथोलॉजी मतलब होता है संग्रह करना किसी चीज़ को, कलेक्शन मतलब ही होता है वही किसी चीज़ का संग्रह करना, इकट्ठा करना, जमा करना, क्या बोलते हैं? एंथोलॉजी बोलते हैं। एंटीसिपेट मतलब होता है पूर्वानुमान। एंटीसिपेट मतलब पूर्वानुमान मतलब फ्यूचर में क्या घटना होने वाला है उसके बारे में ही पहले उसको अनुमानित कर लेना, उसको बोलते हैं पूर्वानुमान, एक्सपेक्ट कर लेना। क्या कर लेना? एक्सपेक्ट कर लेना। एंटी एंटीपैथी मतलब होता है घृणा। एंटीपैथी मतलब क्या होता है? घृणा या डिसलाइक भी बोल सकते हैं उसको। क्या बोल सकते हैं? डिसलाइक। क्या बोलेंगे उसको? एंटीपैथी मतलब होता है घृणा करना, नापसंद करना, उसको डिसलाइक भी बोल सकते हैं। एंटिक मतलब होता है पुराना। क्या होता है? एंटिक, एंटिक मतलब होता है पुराना या एंशियंट भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? एंशियंट। एंटिक क्या क्या हो जाएगा? एंशियंट हो जाएगा। नेक्स्ट है एपैथेटिक। एपैथेटिक मतलब होता है उदासीन। उदासीन के मतलब हो जाएगा यहाँ पे निराशा के सेंस में हो जाएगा, इंडिफरेंट, उदासीन भी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नॉट इंटरेस्ट कह सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? नॉट इंटरेस्ट कह सकते हैं। एपैथेटिक मतलब क्या होता है? उदासीन कह सकते हैं। इंडिफरेंट हो जाएगा इसका synonyms. एपैथी मतलब होता है उदासीनता। एपैथी मतलब क्या होता है? उदासीनता या नॉट इंटरेस्ट ये भी कह सकते हैं। इंडिफरेंस क्या बोलते हैं? इंडिफरेंस क्या बोल सकते हैं? उदासीनता यानी इंडिफरेंस, एपैथी। एपेक्स मतलब होता है शिखर या टॉप मतलब ही होता है शिखर। शिखर मतलब होता है सबसे ऊंचा को बोलते हैं, शिखर बोलते हैं। अपैलिंग मतलब होता है भयावह, डरावना बोल सकते हैं इसको। जो ऐसे चीज़ शॉकिंग जो फील करा देता हो, भयावह हो, ठीक है ना, जैसे डर भी अपने आप में शॉकिंग फील कराता है, ठीक है ना, उसी को बोलते हैं शॉकिंग या अपैलिंग, भयावह या डरावना कह सकते हैं एक तरह से, ठीक है। अपेरेंटली मतलब होता है स्पष्ट रूप से, ठीक है, यानी क्लियर कह सकते हैं, क्लियरली। सीमिंगली भी हो सकता है इसका, क्या हो सकता है? सीमिंगली। सीमिंगली मतलब होता है यानी स्पष्ट रूप से, यानी क्लियर, क्या बोलते हैं? अपेरेंटली। नेक्स्ट है अपील। अपील मतलब होता है आकर्षक, क्या बोलते हैं? अपील मतलब होता है आकर्षक। चार्म, चार्मिंग मतलब होता है चार्म या चार्मिंग, यही है चार्म। चार्म मतलब होता है आकर्षक या लुभावने वाला कोई चीज़, अट्रैक्ट करने वाला, उसी को बोलते हैं अपील या आकर्षक या चार्मिंग हो जाएगा उसका synonyms.
एपियर मतलब होता है प्रतीत होना। अपियर मतलब क्या हो जाएगा? प्रतीत होना। सिम मतलब ही हो जाएगा प्रतीत होना या मालूम पड़ना किसी चीज़ को, कोई चीज़ पहले से कोई थोड़ा थोड़ा प्रतीत हो रहा हो, ठीक है, उसको बोलते हैं अपीयर, प्रतीत होना, उजागर होना, या उसको सिम्स मतलब होता है प्रतीत होना या उजागर होना। एपीज मतलब होता है शांत करना। एपीज मतलब क्या होता है? शांत करना। पैसिफाई मतलब ही हो जाएगा शांत करना। एप्रेज मतलब होता है आंकना। एप्रेज मतलब क्या हो जाएगा? आंकना। जज मतलब क्या हो जाएगा? वही आंकने के सेंस में होता है जजिंग करना, मतलब वो थोड़ा अनुमान लगाना, यहाँ इसके सेंस में है एप्रेज आंकना या जज करना, ठीक है ना। नेक्स्ट है एप्रीहेंड मतलब होता है गिरफ्तार करना। एप्रीहेंड मतलब क्या होता है? किसी को गिरफ्तार कर लेना। अरेस्ट मतलब ही होता है वही गिरफ्तार कर लेना। आर्बिट्रेरी मतलब होता है मनमाना, क्या बोलते हैं? मनमाना। रैंडम यानी मनमाना मतलब होता है मनमौजी कह सकते हैं एक तरह से, कभी मर्जी किया तो किया, कभी नहीं किया, ठीक है ना, उसे बोलते हैं आर्बिट्रेरी। आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी को बोलते हैं आर्बिट्रेरी यानी मनमाना यानी रैंडम, ठीक है। रैंडम मतलब होता है मनमाना, मतलब कभी किया कभी नहीं किया, उसी को बोलते हैं। कोई काम करने के सेंस में जो आता है रैंडम बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं? रैंडम। आर्डेंट मतलब होता है उत्साही। आर्डेंट मतलब क्या होता है? उत्साही। पैशनेट मतलब ही होता है वही उत्साही, जोश भी कह सकते हैं, ठीक है ना। आर्डुअस मतलब होता है कठिन, जो डिफिकल्ट हो, कठिन हो, यहाँ पे दे दिया है डिफिकल्ट, क्या है? डिफिकल्ट, क्या बोलते हैं? आर्डुअस मतलब होता है कठिन, यहाँ पे दे दिया है डिफिकल्ट या एस्ट्रीनुअस, क्या बोलते हैं? एस्ट्रेन्यूअस, ये भी हो जाएगा डिफिकल्ट या एस्ट्रेन्यूअस, यानी ये दो बार पूछा गया है। और इसको यहाँ पे ये भी दे दिया है और यहाँ पे ब्लैक कर दिया गया है, इसको पकड़ में आ जाएगा ये दो बार पूछा गया है। ये एरोमा मतलब होता है सुगंध, एरोमा मतलब होता है सुगंध, या सेंट भी मतलब होता है सुगंध, या कोई सुगंधित कोई चीज़ हो, ठीक है ना, स्मेलिंग उसको बोल सकते हैं, सेंट या सुगंध, ठीक है ना। आर्टफुल मतलब होता है धूर्त, आर्टफुल मतलब क्या होता है? धूर्त या चालाक कह सकते हैं। कॉनिंग मतलब भी होता है धूर्त या चालाक। क्राफ्टी मतलब भी होता है वही धूर्त चालाक, ठीक है। नेक्स्ट है एस्क्रिप्शन। एस्क्रिप्शन मतलब होता है आरोपण, क्या बोलते हैं? एस्क्रिप्शन मतलब होता है आरोपण। एट्रीब्यूशन में होता है वही आरोपण।
एट्रीब्यूशन मतलब होता है आरोप से रिलेटेड है ये, किसी के ऊपर आरोप लगाते हैं तो उसको बोलते हैं आरोपण बोल रहे हैं। क्या बोलते हैं? एस्क्रिप्शन मतलब होता है आरोपण करना किसी को, एट्रीब्यूशन करना किसी को, आरोप से रिलेटेड है ये। असेंबल मतलब होता है एकत्रित करना, जमा करना, इकट्ठा करना। एमास एमास मतलब ही होता है वही, एमास, एमास मतलब क्या होता है? इकट्ठा करना और ये जमा करना। एसर्शन मतलब होता है दावा, एसर्शन मतलब क्या होता है? एसर्शन मतलब होता है दावा करना। रिक्लेरेशन करना क्या बोलते हैं? और डी डिक्लेरेशन करना यानी डिक्लेयर करना यानी दावा करना किसी चीज़ को लेकर के, यानी किसी को क्लेम कर सकते हैं। एसर्शन मतलब होता है क्लेम कर सकते हैं, यानी किसी चीज़ को आप कहते हैं नहीं ये चीज़ मेरा है, दावा कर रहे हैं आपकी ये चीज़ मेरा है, उसे बोलते हैं डिक्लेरेशन करना। क्या बोलते हैं? डिक्लेरेशन करना। नेक्स्ट है एसर्टिव। एसर्टिव मतलब होता है निश्चयात्मक, यानी निश्चित मान लेना उसको, क्या बोलते हैं? निश्चयात्मक करना, एसर्टिंग। नेक्स्ट है आ, इसका synonyms हो जाएगा डोमिनियरिंग। क्या बोलते हैं? डोमिनियरिंग करना यानी अधि अपने अधीन में करना, निश्चित नि, निश्चयात्मक कर लेना, यानी अपने डोमिनियरिंग मतलब होता है अपने अधीन में किसी चीज़ को करने के सेंस में एसर्टिव या डोमिनियरिंग। क्या बोलते हैं? डोमिनियरिंग। कोई चीज़ आपके अंडर में है उसी को बोलते हैं निश्चयात्मक करना। एसेस मतलब होता है आकलन। एक्सेस मतलब क्या होता है? एसेस मतलब आकलन करना। मेजर मतलब होता है मापना या आकलन करना, ठीक है ना। एस्टोनिश मतलब होता है चकित करना, आश्चर्य करना, यानी सरप्राइज कर देना, यानी आश्चर्य कर देना, ठीक है ना। किसी को सरप्राइज देते हैं उसी को चकित करना होता है, यानी एस्टोनिश भी करते हैं। एस्टोनिशमेंट मतलब होता है आश्चर्य, आ गया। वंडर मतलब होता है वही आश्चर्यपूर्ण, ठीक है ना, उसे बोलते हैं आश्चर्य, वंडर या एस्टोनिशमेंट होता है। क्या बोलते हैं? एस्टोनिशमेंट। एस्ट्रोसिटी मतलब होता है अत्याचार, एट्रोसिटी, सॉरी सॉरी एट्रोसिटी मतलब क्या होता है? अत्याचार। एट्रोसिटी। वायलेंस मतलब ही होता है वही, बारबरिटी मतलब ही होता है वही अत्याचार या असभ के सेंस में भी आता है, ठीक है ना, उग्र के सेंस में आता है, ठीक है ना, उसको बोलते हैं एट्रोसिटी, अत्याचार, वायलेंस या बारबरिटी। नेक्स्ट है अटेन। अटेन मतलब होता है प्राप्त करना। अटेन मतलब क्या हो? कोई चीज़ को प्राप्त करना, पा लेना, उसी को बोलते हैं अचीव भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अचीव। अट्रैक्ट मतलब होता है आकर्षित करना। अट्रैक्ट मतलब क्या होता है? आकर्षित करना। उसके बाद में फैसिनेट होता है या, या इंटाइस भी होता है। क्या बोलते हैं? इंटाइस। अट्रैक्ट मतलब होता है आकर्षित करना, लुभाना। फैसिनेट मतलब ही होता है आकर्षित करना या लुभाना। इंटाइस मतलब ही होता है आकर्षित करना या लुभाना। एट्रीब्यूट मतलब होता है गुण, क्वालिटी कह सकते हैं अपने आप में, यहाँ पे दे भी दिया है गुण। कैरेक्टरिस्टिक बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं? कैरेक्टरिस्टिक, क्या बोल सकते हैं? कैरेक्टरिस्टिक या क्वालिटी भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं?
कैरेक्टरिस्टिक या क्वालिटी मतलब होता है गुण, या एट्रीब्यूट मतलब ही होता है गुण। नेक्स्ट है अगस्त मतलब होता है गरिमापूर्ण या भव्य या शानदार कह सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? अगस्त या गरिमापूर्ण या शानदार कह सकते हैं। कोई पंडाल अगर बना रहता है, भव्य होता है, कोई आयोजन होता है एकदम भव्य होता है, यानी वो शानदार होता है, उसी को बोलते हैं अगस्त। मैजेस्टिक या डिग्निफाई भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? डिग्निफाई। ये डिग्निफाई बहुत अच्छा वर्ड है, ये हमेशा पूछता है ये। औरा मतलब होता है प्रभा, प्रभामंडल। क्या बोलते हैं? औरा मतलब होता है प्रभामंडल, प्रभामंडल। ये कोई समिति से रिलेटेड है ये प्रभामंडल, कोई ब्रांच अथी क्या बोलते हैं, डिपार्टमेंट से रिलेटेड है प्रभामंडल, कोई एरिया से रिलेटेड है। औरा। हेलो बोलते हैं, क्या बोलते हैं? हेलो, ठीक है। ऑस्पिशियस मतलब होता है शुभ। ऑस्पिशियस मतलब क्या होता है? शुभ। फेवरेबल मतलब होता है वही, फेवरेबल मतलब होता है शुभ, यानी अच्छा बोलते हैं ना, शुभ। जो दीपावली का जो दिन होता है वो सबके लिए शुभ होता है, वो नहीं फेवरेबल होता है, यानी ऑस्पिशियस होता है। ऑस्टेयर मतलब होता है ऑस्टेयर, ऑस्टेयर मतलब होता है सादा या सख्त। क्या बोलते हैं? सख्त या सादा। स्ट्रिक्ट यानी जो स्ट्रिक्ट आदमी होता है, यानी सख्त होता है, यानी वो टाइट आदमी कह सकते हैं एक तरह से, अपने आप में एकदम नियम कानून एकदम पालन सही से करता हो, यानी वो नहीं झुकने वाला कह सकते हैं, सादा या सख्त कह सकते हैं। क्या बोलते हैं? ऑस्टेयर या अन अन एडॉर्न बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? अन एडॉर्न। अन एडॉर्न मतलब ये होता है वही सख्त या स्ट्रिक्ट बोल सकते हैं। ऑटोक्रेटिक मतलब होता है निरंकुश, डिक्टेटोरियल बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? डिक्टेटोरियल बोल सकते हैं, निरंकुश शासक, यानी एक तरह से कह सकते हैं निरंकुश, यानी आ, मतलब ये ऐसे शासक जो क्रूरता से शासन करता हो, निरंकुश कह सकते हैं, डिक्टेटोरियल कह सकते हैं। क्या बोलते हैं? तानाशाही कह सकते हैं, तनाका तानाशाह कह सकते हैं एक तरह से, ज़बरदस्ती शासन करते हो, ठीक है। जब खुद से जो ज़बरदस्ती शासन करते हैं उसे बोलते हैं निरंकुश या ऑटोक्रेटिक बोलते हैं या डिक्टेटोरियल बोलते हैं उसको। एवराइस मतलब होता है लोभी या लालची होता है। ग्रीड मतलब होता है लोभी या लालची होता है। नेक्स्ट है एवेंज मतलब होता है बदला लेना, किसी से मारपीट का, झगड़ा का या किसी, किसी भी चीज़ का बदला आप ले रहे हैं उसको बोलते हैं पनिश करना, यानी बदला लेना, ठीक है ना। यानी एवेंज या पनिश, यानी दोनों को क्या करते हैं? पनिश देते हैं, यानी उसके बदले में कोई गलती करता है उसको मतलब बदला लेते हैं पनिश दे करके। एवेंज मतलब होता है बदला लेना। एवर्सन मतलब होता है घृणा या नापसंद करना। डिसलाइक भी होता है यहाँ पे, घृणा या नापसंद करना। और औ मतलब होता है श्रद्धा, औ मतलब होता है श्रद्धा। एडमायरेशन मतलब होता है प्रशंसा करना या श्रद्धा, ठीक है ना। औ मतलब क्या होता है? श्रद्धा या एडमायरेशन में होता है प्रशंसा या श्रद्धा। और ही मतलब होता है विकृत, जिसका आकृति सही से नहीं हो उसे बोलते हैं विकृत। क्या बोलेंगे? औरी। औरी मतलब होता है विकृत।
क्रुकडली क्या बोलते हैं? क्रुकडली मतलब होता है विकृत, जिसका आकृति सही नहीं उसे विकृत ही बोल सकते हैं आप। नेक्स्ट है, क्या बोलेंगे इसको? औरी मतलब होता है श्रद्धा, सॉरी यहाँ पे, यहाँ पे बोलेंगे औरी मतलब हो जाएगा यहाँ पे विकृत हो जाएगा, और ये हो जाएगा क्रुकडली बोलेंगे, क्या बोलेंगे? क्रुकडली, क्रुकडली मतलब होता है विकृत। नेक्स्ट है बैफल, बैफल मतलब होता है चकरा देना, यानी जो चकरा देना का मतलब हो गया कि आप मतलब कोई टॉप कोई काम है आपके लिए तो उसमें तो आप कंफ्यूज हो गए, यानी कठिन है आपके लिए, डिफ़िकल्ट है आपके लिए, उसको बोलते हैं बैफल। बैफल मतलब होता है चकरा देना या डिफ़िकल्ट या दुविधाजनक भी बोल सकते हैं आप, परप्लेक्स यानी जटिल भी कह सकते हैं, कंफ्यूज भी मतलब होता है चकरा देना, या पजल मतलब होता है चकरा देना, यानी कठिन के सेंस में है यहाँ पे बैफल मतलब होता है कठिन। बैन मतलब होता है निदेश यानी माना करना, यानी प्रोहिबिट मतलब होता है माना करना, निदेश मतलब ही होता है माना करना, बैन मतलब होता है मना करना, ठीक है। बैन का सीनो क्या हो जाएगा? प्रोहिबिट हो जाएगा। ये कितना बार पूछा हुआ है ये। बैनल मतलब होता है तुच्छ, छोटी सी कोई चीज़ होता है उसे बोलते हैं तुच्छ, क्या बोलते हैं? बैनल। बैनल मतलब होता है तुच्छ। कॉमन प्लेस मतलब होता है, और यहाँ पे आपका लास्ट है, अ, ये हो गया आपका बैनल मतलब होता है तुच्छ या कॉमन प्लेस कह सकते हैं, तुच्छ या महत्वहीन कह सकते हैं इसको, ठीक है ना, वैल्यूलेस कह सकते हैं बैनल। बैंग मतलब होता है जोर से मारना, कि बैंग मतलब क्या होता है, पेपर में हमेशा आता है ये। बैंग मतलब होता है जोर से मारना, यानी बीट मतलब होता है जोर से मारना। नेक्स्ट है तो यहाँ पे हो जाएगा बैनिश। बैनिश मतलब होता है निर्वासित करना या देश से बाहर निकालना होता है। निर्वासित करना, एक्सपेल कर देना, एग्जाइल कर देना, क्या बोलते हैं? एक्सपेल कर देना या एग्जाइल कर देना, देश से बाहर निकाल देना या किसी ग्रुप या किसी समूह से बाहर निकालने के सेंस में भी आता है बैनिश कर देना, यानी निर्वासित कर देना। नेक्स्ट है बैनर। बैनर मतलब होता है पताका। बैनर मतलब क्या होता है? पताका। जो पोस्टर, जो बैनर जो होता है ना प्रचार में, जो हम लोग बैनर लगाते हैं उसी को बोलते हैं पताका या पोस्टर बोलते हैं। बार्गेन मतलब होता है मार्केट में जो मोल भाव करते हैं, बीस रुपये का सामान पाँच रुपये में मांगते हैं, उसी को बोलते हैं मोल भाव करना, यानी डील बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डील। बासफुल मतलब होता है संकोची, लजाना, शर्माना होता है। साई मतलब होता है लजाना और शर्माना होता है। बैटर मतलब होता है पीटना। बैटर मतलब क्या होता है? पीटना, यानी बीट मतलब ही हो जाएगा वही पीटना या मारना हो जाएगा। बैटर मतलब ये इसके साथ कॉम्बिनेशन अच्छा है, इसके साथ बैटर के साथ बीट बोलना, यानी बैटर ए न्यू वर्ड है, थोड़ा सा देख लीजिएगा क्योंकि ये आ सकता है। ये बैकॉन मतलब होता है इशारे से बुलाना, क्या बोलते हैं? इशारे से बुलाना। कॉल मतलब ही होता है वही बुलाने के सेंस में है, क्या मतलब बैकॉन जो है स्पेशल बुलाने के सेंस में तो है, मगर इशारे से बुलाने को बोलते हैं बैकॉन या कॉल।
बिगविल, बिगविल मतलब होता है मोहरा या ठगना। क्या बोलते हैं? बिगविल मतलब होता है मोहरा या ठगना, या डिसीव मतलब होता है धोखा। क्या बोलते हैं? बिगविल मतलब होता है छलिया या धोखा हो सकता है, या डिसीव मतलब ये होता है धोखा या ठगना, ठीक है ना। बिहेवियर मतलब होता है व्यवहार। बिहेवियर मतलब क्या होता है? व्यवहार। कंडक्ट मतलब ही क्या होता है? व्यवहार। बिहूब मतलब क्या होता है? योग। क्या बोलते हैं? बिहूब। बिहूब मतलब होता है बिहूब। बिहूब मतलब होता है योग होना या नेसेसरी। क्या बोल सकते हैं यहाँ? बिहूब मतलब क्या होता है? योग या नेसेसरी मतलब होता है योग या आवश्यक भी कह सकते हैं। बिहूब मतलब आवश्यक या नेसेसरी मतलब योग या आवश्यक भी कह सकते हैं, ठीक है ना। मगर बिहूब का सीनो हो जाएगा नेसेसरी। बेलिग्रेंट मतलब होता है लड़ाकू। बेलिग्रेंट मतलब क्या होता है? लड़ाकू। होस्टाइल भी हो सकता है। क्या हो सकता है? होस्टाइल या एंटागोनिस्टिक भी हो जाता है। क्या बोलते हैं? एंटागोनिस्टिक, लड़ाकू या बेलिग्रेंट। क्या बोलते हैं? बेलिग्रेंट मतलब हो जाएगा यानी शत्रु के सेंस में भी कह सकते हैं यहाँ पे लड़ाकू, ठीक है। बेलिग्रेंट मतलब होता है लड़ाकू या होस्टाइल या एंटागोनिस्टिक, ठीक है। नेक्स्ट है बेनिफिशियरी यानी लाभार्थी, जो लाभ पाता हो। जैसे मुझे कोई कंबल दिया, मुझे कोई पैसा दिया, मुझे कोई मिठाई दिया, मुझे कोई गाड़ी दिया, तो मैं लाभार्थी हूँ, ठीक है ना, बेनिफिशियरी हूँ। क्या बोलूँ मैं? बेनिफिशियरी, लाभार्थी। रिसिपिएंट बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? रिसिपिएंट यानी प्राप्तकर्ता। क्या बोल सकते हैं? प्राप्तकर्ता। बेनिवोलेंस मतलब होता है भलाई, यानी क्या बोल सकते हैं? कोई किसी को कोई चीज़ काम करता है यानी वो उसके लिए भलाई करता है, यानी वो हो गया काइंडनेस, यानी दया किया, भलाई किया, ठीक है ना। बिरिफ्ट मतलब होता है वंचित कर देना, ठीक है ना। क्या बोलते हैं? डिप्राइव कर देना, यानी किसी को वंचित कर देना। जैसे गरीब को बहुत सारा योगदान नहीं मिल पाता है, बहुत सारा लाभ नहीं मिल पाता है, यानी सरकार ने उसे क्या कर दिया? वंचित कर दिया उस लाभ से, यानी बिरिफ्ट कर दिया, यानी डिप्राइव कर दिया। बिविच मतलब होता है मोहित करना। क्या बोलते हैं? बिविच्ड। बिविच्ड मतलब होता है मोहित करना। कैप्टिवेट मतलब होता है मोहित करना, किसी को आकर्षित करना अपने तरफ, उसी को बोलते हैं कैप्टिवेट, मोहित करना या बिविच कर देना। बिफर्केटेड मतलब होता है दो भागों में काटना, divided into two part, divided into two part या टू पीस में बोलते हैं, दो शाखाओं में बांटना या काटने को बोलते हैं बिफर्केटेड। बाइंड मतलब होता है बांधना। यूनि, यूनिट हो जाएगा या फास्टन हो जाएगा। क्या बोल जाएगा? यूनिट हो जाएगा या फास्टन हो जाएगा, इकट्ठा करना या बांधना होता है। बाइंड मतलब होता है बांधने का सेंस में आता है, यूनिट भी कभी कभी बांधने के सेंस में आता है, मगर फास्टन स्पेशल वर्ड है इसका सीनो, जो इसका बाइंड का फास्टन हो जाएगा। ब्लेबर मतलब होता है गप्पी, या बकबक करना, नॉनसेंस भी हो जाएगा, ना समझदार कह सकते हैं। ब्लेबर मतलब क्या होता है? गप्पी, बकबक करना या नॉनसेंस भी कह सकते हैं। ब्लिस्टर मतलब हो जाएगा छल्ला। ब्लिस्टर मतलब क्या हो जाएगा? जो मुंह में छाले पड़ जाते हैं, कहीं बॉडी में कहीं छाले पड़ जाते हैं, उसी को बोलते हैं ब्लिस्टर। ये ऊंट हो जाएगा या बब्बल हो जाएगा, ठीक है ना। क्या बोलेंगे? ऊंट मतलब घाव या बब्बल मतलब ये हो जाएगा फोड़ा पड़ जाना, ठीक है ना, छाला पड़ जाना। नेक्स्ट है ब्लंडर। ब्लंडर मतलब बड़ी भूल। ब्लंडर मतलब क्या होता है? बड़ी भूल या मिस्टेक भी कह सकते हैं आप। यहाँ पे यहाँ पे ब्लंडर मतलब होता है बड़ी भूल या मिस्टेक भी कह सकते हैं, ठीक है। बोर्ड मतलब होता है खान पान। बोर्ड मतलब क्या होता है? खान पान। फूड मतलब ही होता है खान पान। बोर्ड बोर्ड के देखा जाए तो बहुत होता है, तख्ता भी होता है। बोर्ड मतलब एक संस्था के सेंस में भी आता है, ठीक है ना, सामूहिक संस्था। और यहाँ पे बोर्ड मतलब होता है खान पान या फूड हो जाएगा, ठीक है। ये पैसेज के अकॉर्डिंग या क्लोज टेक्स्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे सूटेबल होता है बोर्ड या फूड, ठीक है। बोस्ट मतलब होता है झूठा गर्व, यानी डींग जो हाँकते हैं, बड़े बड़े जो झूठ बोलते हैं, उसी को बोलते हैं झूठा गर्व करना, यानी प्राइड करना। क्या बोलते हैं? प्राइड या बोस्ट करना। क्या बोलते हैं? बोस्ट। नेक्स्ट है बोगस। बोगस मतलब होता है जाली या नकली कह सकते हैं। फेक मतलब होता है नकली या जाली। क्या बोलेंगे? बोगस का सीनो फेक हो जाएगा। बॉयस्टर हो जाएगा सहारा देना। बॉयस्टर मतलब क्या हो जाएगा? सहारा देना। स्ट्रेंथन मतलब हो जाएगा सहारा। क्या बोलेंगे? स्ट्रेंथन मतलब हो जाएगा सहारा देना या बोस्टर, बोल्स्टर। क्या बोलेंगे? बोल्स्टर, बोल्स्टर बोलेंगे इसको, बोल्स्टर। बोल्स्टर मतलब होता है सहारा देना या स्ट्रेंथन मतलब होता है सहारा देना। नेक्स्ट है बोनांजा। बोनांजा मतलब होता है अप्रत्याशित लाभ। बोनांजा मतलब क्या हो जाएगा? अप्रत्याशित लाभ हो जाएगा या बोनस हो जाएगा। जैसे बोनस किसी कंपनी से या गवर्नमेंट की तरफ से जो मिलता है उसे बोलते हैं अप्रत्याशित लाभ या बोनांजा बोलते हैं। बन हो बनहोमी बोलते हैं। बनहोमी क्या बोलते हैं? बनहोमी मतलब होता है मिलनसारिता या कंप कम कंपनियनशिप। क्या बोलते हैं? कंपनियनशिप बोलते हैं या मिलनसारिता बोलते हैं, जो न्यू वर्ड है, ठीक है। बनहोमी मतलब होता है मिलनसारिता, यानी जो मिलजुल कर रहते हैं, यानी कंप कंपनियनशिप। क्या बोलते हैं? कंपनियनशिप। कंपनियनशिप होता है जो मिलजुल कर रहता हो उसी को बोलते हैं बनहोमी या कंपनियनशिप। नेक्स्ट है ब्रेस। ब्रेस मतलब होता है तैयार करना। ब्रेस मतलब क्या होता है? तैयार करना या फोर्टिफाई मतलब भी होता है तैयार करना। ब्रेट मतलब होता है बिगड़ल बच्चा या स्पॉइल्ड या स्पॉइल्ड चाइल्ड भी बोल सकते हैं। ये ये कंबाइन वर्ड है, ये स्पॉइल्ड, स्पॉइल्ड चाइल्ड क्या बोलेंगे इसको? बिगड़ल बच्चा को बोलते हैं ब्रेट। ब्रेट मतलब होता है स्पॉइल्ड चाइल्ड। क्या बोल देंगे?
स्पॉइल्ड चाइल्ड बोलेंगे बिगड़ैल बच्चा, जो बदमाश बच्चा को बोल सकते हैं। नेक्स्ट है ब्रीच। ब्रीच मतलब होता है उल्लंघन करना। ब्रीच मतलब क्या हो जाएगा? उल्लंघन करना, या वायलेशन मतलब भी हो जाएगा उल्लंघन करना। क्या बोल देंगे? वायलेशन मतलब क्या हो जाएगा? उल्लंघन करना। ब्रेक थ्रू मतलब हो जाएगा महत्वपूर्ण खोज या डिस्कवरी हो जाएगा। किसी चीज़ को खोजते हैं पहली बार तो वो तो डिस महत्वपूर्ण हो ही है, यानी खोज के सेंस में है ये, सर्चिंग के सेंस में है, ब्रेक थ्रू करना यानी खोज करना, ठीक है, यानी डिस्कवरी करना। ब्रिजी मतलब होता है हवादार, जो ठंडा ठंडा मंद हवा जो बहता है, धीरे धीरे हवा जो बहता है उसी को बोलते हैं हवादार या एयरी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? एयरी। क्या बोल सकते हैं हम? ब्रिजी या एयरी बोल सकते हैं। ये भी पूछा हुआ वर्ड है ये, ठीक है। ब्रेविटी मतलब होता है संक्षिप्त में। ब्रीविटी मतलब क्या होता है? संक्षिप्त में। ब्रीविटी मतलब होता है क्रिस्पनेस होता है। क्या हो जाएगा? क्रिस्पनेस। क्या हो जाएगा? क्रिस्पनेस मतलब हो जाएगा ये ब्रीविटी यानी संक्षेप करना। क्या बोलते हैं? छोटा करना, संक्षेप कर, संक्षेप करना, उसे क्या बोलते हैं? क्रिप्स, क्रिस्पनेस। क्रिस्पनेस मतलब हो जाएगा संक्षिप्त करना या छोटा करना। ब्रिस्क मतलब होता है तेज। ब्रिस्क मतलब क्या हो जाएगा? तेज, या क्विक मतलब होता है तीव्र या तेज। क्या बोलते हैं? तीव्र या तेज। ब्रूटलाइज मतलब होता है निर्दय, निर्दयी व्यवहार, यानी निर्मम कह सकते हैं, जिसमें दया नहीं हो, ठीक है, वो तो निर्दयी हो सकता है। इल ट्रीटेड, गलत व्यवहार करना किसी के साथ, उसी को बोलते हैं निर्दयी व्यवहार करना यानी ब्रूटलाइज करना। बुल हेडेड मतलब होता है हठीला, जो जिद्दी जो आदमी होता है, हठीला होता है, उसे बोलते हैं हेड स्ट्रांग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बुल हेडेड, हठीला, जो जिद्दी तरह का होते हैं उसे बोलते हैं हठीला या हेड स्ट्रांग बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? बम्प, बम्प, बम्पसियस। क्या बोलते हैं? बम्पसियस मतलब तो अहंकार या घमंडी या कंसीटेड बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? कंसीटेड। कंसीटेड होता है या बम्पसियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बम्पसियस। बम्पसियस मतलब होता है अहंकारी, घमंडी, या कंसीटेड मतलब होता है घमंडी या अहंकारी। बस्टल मतलब होता है हलचल। बस्टल मतलब क्या होता है? हलचल, या हैस्ट मतलब होता है हलचल। हंगामा भी कह सकते हैं, हलचल भी कह सकते हैं एक तरह से। कैडेंस मतलब होता है लय या ताल, जो सुर ताल में जो लय और ताल होता है उसके सेंस में आता है कैडेंस। क्या बोलते हैं? कैडेंस। रिदम होता है रिदम, यानी जो क्या किसी कविता का रिदम क्या, लय और ताल क्या, उसे बोलते हैं रिदम या कैडेंस बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? कैडेंस। कैलकुलेशन मतलब होता है हिसाब। कैलकुलेशन मतलब क्या होता है? हिसाब, या काउंटिंग मतलब ही होता है हिसाब किताब, या कैलकुलेशन बोलते हैं, या क्या बोलते हैं? काउंटिंग या कैलकुलेशन। यहाँ पे इसका जो सीनो है एग्जैक्ट यहीं पे यही है, ये कैलकुलेशन, कैलकुलेशन या काउंटिंग।
कैलिबर मतलब होता है क्षमता। कैलिबर मतलब क्या होता है? क्षमता या कैपेसिटी होता है, मतलब होता है क्षमता। नेक्स्ट है काम मतलब होता है शांत या पीसफुल या रिलैक्स या क्विट। क्या हो जाएगा? काम मतलब हो जाएगा शांत, पीसफुल या रिलैक्स्ड या क्विट। नेक्स्ट है यहाँ पे नेक्स्ट आपका हो जाएगा कैंसिल। कैंसिल मतलब हो जाएगा आपका एबोलिश करना या रद्द करना। क्या हो जाएगा? कैंसिल मतलब हो जाएगा एबोलिश करना या रद्द करना। एबोलिश मतलब होता है ख़त्म कर देने के सेंस में ही आता है। कैनी मतलब होता है चालाक। कैनी मतलब क्या होता है? चालाक या क्लेवर मतलब ही होता है चालाक। उसके बाद में है कैंटेंकरस मतलब होता है झगड़ालू। क्या बोलते हैं? कैंटेंकरस मतलब क्या होता है? झगड़ालू। कैंटेंकरस बोलते हैं। कैंटेंकरस मतलब होता है झगड़ालू या क्वारलसम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्वारलसम। क्वारलसम मतलब होता है क्वारल, क्वारलसम। क्वारलसम मतलब होता है झगड़ालू। कैंटेंकरस मतलब क्या होता है? झगड़ालू। इसका सीनो हो जाएगा क्वारलसम। नेक्स्ट है कैप्चुलेट मतलब हथियार डालना। कैप्चुलेट मतलब क्या होता है? हथियार डाल देना, किसी के सामने झुक जाना हथियार डाल के, उसको बोलते हैं सरेंडर कर देना। क्या बोलते हैं? सरेंडर कर देना। नेक्स्ट है कैरिकेचर मतलब होता है व्यंग चित्र बनाना, जो ऐसे चित्र बनाते हैं लोग जो उस पर हंसी आए, ठीक है ना, ठीक है ना, उसको बोलते हैं व्यंग चित्र यानी ग्रोटेस्क्यू। क्या बोलते हैं? ग्रोटेस्क्यू मतलब विचित्र चित्र या अजीब अजीबो गरीब चित्र को बोलते हैं ग्रोटेस्क्यू बोलना या कैरिकेचर बोलना। नेक्स्ट है कार्नेज मतलब होता है मार काट। कार्नेज मतलब क्या होता है? मार काट या स्लॉटर मतलब ही होता है मार काट करना, ठीक है ना। मार काट जो पीट मार होता है उसी को बोलते हैं। कैरो, कैरस मतलब होता है कैरस खान पान कर आनंद मनाना। क्या बोलते हैं? खान पान कर यानी खाना पीना खा करके आनंद मनाने के सेंस में है। बढ़िया बढ़िया खाना पीना खा कर आनंद मनाते बोलते क्या बोलते हैं? खान पान कर आनंद मनाना बोलते हैं उसको फ्रॉलिक। क्या बोलते हैं? उसका सीन हो जाएगा फ्रॉलिक। फ्रॉलिक हो जाएगा या क्विप हो जाएगा। ये आपका उन्नीस बीस में पूछा हुआ वर्ड है, इसीलिए बोलते हैं इसको, दो बार पूछा हुआ देख लीजिए। कैरस बोलते हैं, क्या बोलते हैं? कैरस। कैरस मतलब होता है खाना पीना खा करके आनंद मनाना, या फ्रॉलिक भी बोलते हैं या क्विप बोलते हैं उसको। कैजुअल मतलब होता है आकस्मिक, अचानक हो जाएगा, अचानक जो घटी घटता है, आकस्मिक जो घटता है अचानक, ओकेजनली हो जाएगा। क्या बोलते हैं? ओकेजनल। क्या बोलते हैं? आकस्मिक कह सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? आकस्मिक, ओकेजनल या कैजुअल। कैटेस्ट्रॉफ मतलब होता है तबाही, आपदा। क्या बोलता बोल सकते हैं इसको? कैटेस्ट्रॉफ। कैटेस्ट्रॉफ मतलब होता है विनाश, आपदा, तबाही। नेक्स्ट क्या हो जाएगा आपका? डिजास्टर हो सकता है। क्या हो सकता है? डिजास्टर। क्या हो सकता है? डिजास्टर।
डिजास्टर हो सकता है इसका, ट्रेजेडी भी हो सकता है, कैलामिटी भी हो सकता है, इसी का दिया हुआ है ये, कैलामिटी भी हो सकता है, ट्रेजेडी भी हो सकता है। ट्रेजेडी मतलब तो काफ़ी दुखदायक हो सकता है, ठीक है ना। आपदा विपत भी हो सकता है, क्या बोल सकते हैं, कैटेस्ट्रॉफ हो सकता है। कैफोर्ट मतलब होता है कूदना, कैफोर्ट, कैफोर्ट क्या बोलते हैं, कैवोट या कैवोट बोल सकते हैं, क्या बोलते हैं, कैवोट। कैवोट मतलब होता है कूदना या जंप करना। कैवोट मतलब क्या हो जाएगा, कूदना या जंप करना। सेलिब्रेट मतलब होता है, सेलिब्रेट मतलब होता है मनाना। सेलिब्रेट मतलब क्या हो जाएगा, मनाना। ऑनर हो जाएगा, ऑनर मतलब होता है मनाना, क्या बोलते हैं, ऑनर। ऑनर मतलब ये है ना मनाना, या सेलिब्रेट मतलब होता है मनाना। कोई जश्न उश्न मनाते हैं ना, उसके सेंस में सेलिब्रेट करना या ऑनर करना, ठीक है ना। सेरेमोनियल मतलब होता है शिष्टाचार युक्त। सेरेमोनियल मतलब क्या होता है, शिष्टाचार युक्त या फॉर्मल बोल सकते हैं। क्या बोलेंगे इसको, सेरेमोनियल शिष्टाचार युक्त, जिसमें सद्भाव गुण के तरह हो, यानी अच्छा से नियम, अच्छा नियम कायदा कानून से हो, यानी शिष्टाचार तरीका से हो, अच्छे व्यवहार से, उसे बोलते हैं फॉर्मल बोलते हैं, फॉर्मल तौर तरीके से बोलते हैं, नियम अनुसार बोल सकते हैं, उसे बोलते हैं सेरेमोनियल। सर्टेन मतलब होता है निश्चित। सर्टेन मतलब क्या होता है, निश्चित। श्योर मतलब ये होता है निश्चित। कैफ मतलब होता है झुझलाना या क्रोध करना, क्या बोलते हैं, कैफ। कैफ मतलब क्या होता है, झुझलाना या किसी को चिढ़ाना या क्रोधित दिलाना, क्या बोलते हैं, इरिटेट मतलब होता है वही किसी को चिढ़ाना, क्रोध करना, किसी को गुस्सा दिलाना, किसी को गलत तरीके से मजाक करना, क्या बोलते हैं उसको, कैफ बोलते हैं। कैफ क्या हो जाएगा, इरिटेट। चैलेंज मतलब होता है आपत्ति उठाना, क्या बोलते हैं, आपत्ति। चैलेंज चुनौती देते हैं ना किसी को, चैलेंज करते हैं, आपत्ति उठाना यानी ऑब्जेक्शन करना, क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्शन हो जाएगा इसका, आपत्ति उठाना, ऑब्जेक्शन, ठीक है ना, उसको बोलते हैं चैलेंज। चैलेंज मतलब हो जाएगा ऑब्जेक्शन। चेंज मतलब हो जाएगा परिवर्तन। <clears throat> अल्टर मतलब हो जाएगा परिवर्तन यानी बदलाव हो जाएगा। नेक्स्ट है उसके बाद में चौस। चौस मतलब होता है अराजकता। अराजकता उसको बोलते हैं जहाँ कानून व्यवस्था अस्त व्यस्त हो, यानी कोई ऑर्डर में नहीं हो, कोई यहाँ किसी को बात नहीं मानता हो, उसी को बोलते हैं डिसऑर्डर। डिसऑर्डर या mix up, sorry mix up. Next है करेक्टर। करेक्टर मतलब हो जाएगा, एक और दिया हुआ है कन कंफ्यूजन या टर्मोइल, क्या हो जाएगा उसका, चौस मतलब होता है अराजकता या डिसऑर्डर या मिक्सअप या कंफ्यूजन।
उसमें और भी दिया हुआ है, कन्फ्यूजन भी दिया है, टर्मोइल भी दिया हुआ है, अशांति कह सकते हैं वहाँ पे, यानी चौस मतलब होता है। कैरेक्टर मतलब होता है चरित्र या ट्रेट बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? ट्रेट। ट्रेट मतलब होता है चरित्र, कैरेक्टर आपका कैसा है, आपका व्यवहार कैसा है, चरित्र आपका कैसा है, उसी को बोलते हैं कैरेक्टर का सीनो क्या हो जाएगा? ट्रेट हो जाएगा। करिश्मा हो जाएगा प्रतिभा। करिश्मा क्या हो जाएगा? प्रतिभा। चार मतलब हो जाएगा वही प्रतिभा, आकर्षक, सुंदर, अच्छा, ठीक है ना, उसको बोलते हैं करिश्मा। चौविनिज्म मतलब हो जाएगा कट्टरता। क्या बोल सकते हैं? कट्टर होता है ना, कट्टर, चौविनिस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? चौविनिस्ट, चौविनिज्म बोलते हैं। तो इसका हो जाएगा जिलोट्री। क्या बोलते हैं? जिलोट्री मतलब हो जाएगा कट्टरता, एकदम बिल्कुल कट्टर हो, ठीक है ना, उसको बोल सकते हैं जिलोट्री बोल सकते हैं, कट्टरता, यानी चौविनिज्म हो जाएगा। चाइड मतलब होता है किसी को डांटना। चाइड मतलब क्या हो जाएगा? किसी को डांटना। रिब्यूक मतलब होता है किसी को डांटना, रिब्यूक। चौक मतलब होता है जाम होना। चौक, चौक मतलब क्या होता है? जाम होना, यानी ब्लॉक हो गया। क्या बोलते हैं? ब्लॉक हो जाना। चूजी मतलब होता है चयनात्मक, यानी चुनना के सेंस में है, चयन करना, यानी चुनना, यानी सेलेक्ट करना, चूजी बोलते हैं उसको। सेलेक्ट या सेलेक्टिव दे दिया यहाँ पे, क्या हो जाएगा? सेलेक्टिव। क्या हो जाएगा यहाँ पे? सेलेक्टिव। चूजी मतलब चयनात्मक या सेलेक्टिव या पिक्की, चुनना। चोरस मतलब होता है सहगान। क्या बोलते हैं? सहगान। सिंगिंग या ग्रुप, क्या बोलते हैं? सहगान बोलते हैं, जो खुशी उसी में जो ग्रुप में जो गाना वाना गाते हैं उसको बोलते हैं चोरस। चोरस मतलब होता है, चोरस का मतलब होता है जो सामूहिक जो सिंगर होता है उसी को बोलते हैं सिंगिंग ग्रुप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सहगान बोलते हैं। सीटाडेल मतलब होता है गढ़, जैसे फोर्ट्रेस होता है ना, जैसे गढ़ होता है, किला कह सकते हैं एक तरह से, फोर्ट, फोर्ट्रेस यानी किला, यानी गढ़, उसको बोलते हैं सीटाडेल। सीटाडेल मतलब होता है गढ़ या किला। राणा प्रताप, राणा प्रताप का जो किला, इस तरह का, शाहजहाँ का किला, मुगल बादशाह का किला, इस तरह का जो है यानी फोर्ट्रेस बोलते हैं। तो क्या बोलते हैं? गढ़ या किला। क्लैमरस मतलब होता है कोलाहल, हल्ला गुला, शोर गुल कह सकते हैं क्लैमरस। यानी अप्रोवर मतलब हो जाएगा वही कोलो, कोलाहल या हल्ला गुला या शोरगुल या अशांति कह सकते हैं। क्या बोलते हैं? क्लेमर का हो जाएगा अप्रोवर। ये भी कितना बार पूछा हुआ है synonyms. यानी क्लास्प मतलब हो जाएगा क्लास्प, क्लास्प मतलब होता है पकड़, क्लास्प मतलब क्या हो जाएगा? क्लैस्प, क्लैस्प मतलब क्या हो जाएगा? पकड़, या कैच मतलब हो जाएगा पकड़ना। क्लीन मतलब हो जाएगा साफ, क्लीन मतलब क्या हो जाएगा? साफ, या ऑनेस्ट मतलब हो जाएगा साफ या ईमानदार, ठीक है ना। क्लीन मतलब क्या हो जाएगा? साफ या ऑनेस्ट या ईमानदार कह सकते हैं। क्लीमेंट मतलब होता है दयालु या उदार कह सकते हैं, या मिल्ड मतलब होता है जिसकी दिल पिघल जाता हो, दयालु हो, उसको बोलते हैं क्लीमेंट। क्लीमेंट मतलब क्या हो जाएगा? यानी पिघलने के सेंस में, दयालु के सेंस में है, काइंडनेस के सेंस में यहाँ पे दिया हुआ है दयालु, ठीक है ना, क्लीमेंट।
क्लाइमेक्स मतलब होता है चरम बिंदु, टॉप यानी चरम बिंदु, यानी सबसे ऊंचा कह सकते हैं, ठीक है ना, यानी कल्मिनेशन भी बोल सकते हैं। इसका सबसे परफेक्ट क्लाइमेक्स का हो जाता है एपेक्स होता है, मगर यहाँ कल्मिनेशन दिया हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं है, कल्मिनेशन भी एकदम एग्जैक्ट है इसके लिए। क्लाइमे-, क्लाइमेक्स का, क्लाइमेक्स का अगर एपेक्स अगर नहीं दिया हो तब वहाँ पे कल्मिनेशन हो सकता है, ठीक है ना। क्लिंच मतलब होता है पक्का, क्लिंच्ड क्या बोलते हैं, क्लिंच्ड मतलब होता है पक्का करना, क्लिंच्ड मतलब क्या हो जाएगा, पक्का करना, यानी फाइनलाइज्ड करना, क्या बोलते हैं, फाइनलाइज्ड करना। फाइनलाइज्ड मतलब हो गया यानी, यानी फाइनल करने के सेंस में फाइनलाइज्ड कर दिया है, ठीक है ना। जैसे किसी को पक्का कर देते हैं यानी फाइनल कर देते हैं, यानी ये चीज़ हम डन कर देते हैं, फाइनल कर देते हैं, यानी उसको अपना मतलब निश्चित कर देते हैं, उसको बोलते हैं क्लिंच करना या पक्का करना या फाइनलाइज करना। नेक्स्ट है क्लाइस्टर्ड, क्या बोलते हैं, क्लाइस्टर्ड बोलते हैं तन्हा या आइसोलेटेड हो जाएगा, क्या बोलते हैं, क्लाइस्टर्ड, क्या बोलते हैं, क्लाइस, क्लाइस्टर्ड बोलते हैं, क्लाइस्टर्ड, क्लाइस्टर्ड हो जाएगा तन्हा। अच्छा तन्हा आप समझ गए, क्लाइस्टर्ड मतलब क्या हो जाएगा, वो यानी किसी को अकेला छोड़ देना, असहाय हो जाना, हेल्पलेस हो जाना, उसको बोलते हैं क्लाइस्टरस, यानी क्लाइस्टर्ड हो जाएगा, उसे आइसोलेटेड हो जाएगा, अकेला कह सकते हैं, ठीक है ना, ये लोनली कह सकते हैं उसको, क्या बोलेंगे, आइसोलेट। आइसोलेट मतलब हो जाएगा तन्हा या अकेला। इसका सीन हो जाएगा क्लाइस्टर्ड, क्या बोलते हैं, क्लाइस्टर्ड क्या हो जाएगा, आइसोलेट। क्लस्टर हो जाएगा समूह, क्लस्टर मतलब क्या हो जाएगा, समूह या असेंबलेज, क्या बोलते हैं, असेंबलेज। असेंबलेज मतलब हो जाएगा समूह या ग्रुप को कह सकते हैं क्लस्टर। कोडल मतलब होता है लाड प्यार, किसी को ज़्यादा प्यार करना, सेटिस्फाई यानी संतुष्टि, लाड प्यार, यानी क्या बोल रहे हैं, कोडल। कोडल मतलब क्या हो जाएगा, लाड प्यार करना या सेटिस्फाई करना। कोर्स मतलब हो जाएगा मजबूत करना, कोर्स मतलब क्या हो जाएगा, मजबूत करना। कोर्स, कोर्स मतलब हो जाएगा मजबूर करना, यहाँ पे गल-, अच्छा हाँ मजबूर करना, वही तो बोले हैं, कोर्स मतलब होता है किसी को मजबूर करना। एक मिनट यहाँ से बढ़ा लेते हैं, अब हो जाएगा। कोर्स मतलब क्या हो जाएगा, मजबूर करना, किसी को प्रेसाइज करना, क्या बोलते हैं, प्रेसाइज, प्रेशराइज। प्रेशराइज मतलब होता है किसी को मजबूर करना, यानी प्रेशर किसी के ऊपर डालना, यानी उसको मजबूर करना, ठीक है, उसको बोलते हैं कोज, कोर्स। कोजेंट मतलब होता है प्रभावशाली या निश्चयात्मक, इफेक्टिव बनाना, प्रभावशाली बनाना उसको, इफेक्टिव यानी प्रभाव डालते हैं उसके ऊपर। कन्विंसिंग क्या बोलते हैं, कन्विंसिंग यानी प्रभावशाली बनाना, ठीक है ना, यानी कोजेंट मतलब होता है प्रभावशाली या इफेक्टिव या कन्वीनियंस, क्या बोलते हैं, कन्विंसिंग, क्या बोलते हैं, कन्विंसिंग, इफेक्टिव या कोजेंट।
नेक्स्ट है कॉन्सिडेंट्स। कॉन्सिडेंस मतलब होता है इत्फाक, चांस यानी मौका कह सकते हैं। चांस मतलब क्या होता है? मौका। कॉन्सिडेंट मतलब होता है वही मौका या इत्फाक बोल सकते हैं। उर्दू लफ्ज है यहाँ पे इत्फाक। कॉन्सिडेंस हो जाएगा चांस, क्या बोलते हैं? किसी को मौका मिलता है, किसी को चांस मिलता है, क्या कोसिडेंट हो जाता है, यानी अचानक किसी को कुछ मिलने के सेंस में है कॉन्सिडेंट यानी इत्फाक या चांस या मौका। कुलेट मतलब होता है एकत्र करना। कुलेट मतलब क्या हो जाएगा? एकत्र करना, या असेंबल मतलब हो जाएगा एकत्र करना। क्या बोले? कुलेट, कुलेट मतलब क्या हो जाएगा? एकत्र करना, या असेंबल मतलब हो जाएगा एकत्र करना। नेक्स्ट है यहाँ पे कोलोकियल। कोलोकियल मतलब होता है बोलचाल का, ठीक है ना। कोलोकियल मतलब क्या होता है? बोलचाल का। बोलचाल का मतलब हो गया जैसे फैमिलियर लैंग्वेज होता है, फैमिलियर घर में किसी का बातचीत भी होता है किसी बड़े से छोटे से, उसी को बोलते हैं फैमिलियर यानी बोलचाल। कोलोकियल मतलब क्या होता है? फैमिलियर। इसका सीनो एग्जैक्ट हो जाएगा। और ये कंबस्टिबल मतलब होता है ज्वलनशील, यानी जो, जो पेट्रोल की गाड़ी होता है उसके पीछे लिखा रहता है कंबस्टिबल मटेरियल या इनफ्लेमेबल लिखा रहता है। क्या लिखा रहता है? ज्वलनशील, एकदम जिसमें तुरंत आग लग जाए उसको बोलते हैं ज्वलनशील, कंबस्टिबल बोलते हैं या इनफ्लेमेबल बोलते हैं। कॉमेमोरेट बोलता है मनाना, किसी की याद में कोई चीज़ मनाते हैं, किसी के याद में यानी याद में मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, उसी को बोलते हैं कॉमेमोरेट। कॉमेमोरेट मतलब होता है उत्साह मनाना। क्या बोलते हैं? उत्साह मनाना या कोई फेस्टिवल को मनाने के समय में, माने किसी की याद में, उसे बोलते हैं सेलिब्रेट। यानी कमेंडेबल मतलब होता है सराहनीय। कमेंडेबल मतलब होता है सराहनीय। क्या बोलते हैं? कमेंडेबल। कमेंडेबल मतलब होता है सराहनीय या प्रेज वर्थी बोल सकते हैं। किसी को बड़ाई करते हैं, तारीफ करते हैं या सराहते हैं, उसे बोलते हैं कमेंडेबल। कॉमन मतलब होता है समान। कॉमन मतलब क्या होता है? समान, यूजुअल होता है। क्या होता है? यूजुअल। कॉमन मतलब होता है समान या यूजुअल मतलब होता है समान, यानी जनरल कह सकते हैं। कमोशन मतलब होता है हल्ला गुल्ला। कमोशन मतलब क्या होता है? हल्ला गुल्ला, शोरगुल या डिस्टर्बेंस कह सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? डिस्टर्बेंस, डिस्टर्बेंस बोल सकते हैं या फस भी होता है। क्या बोलते हैं? फस। फस मतलब होता है हल्ला गुल्ला या डिस्टर्बेंस, ठीक है। कंपेंसेट मतलब होता है कमी पूर्ति, जो क्षतिपूर्ति जो होता है, यहाँ पे क्षतिपूर्ति देना चाहिए। कंपनसेट क्या बोलते हैं? कंपनसेट। कंपनसेट मतलब होता है क्षतिपूर्ति, जो मतलब कोई चीज़ आप तोड़ दिए उसका पूरा कर, कमी को पूरा करने को बोलते हैं कंपनसेट करना। क्या बोलते हैं? कंपनसेट यानी मेकअप करना, मेकअप फॉर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मेकअप फॉर, यानी कोई चीज़ आप तोड़ दे रहे हैं, किसी को नष्ट कर दे रहे हैं, उसकी भरपाई, उसका दाम, दाम का पूरे मतलब पूरा कर रहे हैं, यानी उसका भरपाई कर रहे हैं, उसको बोलते हैं मेकअप फॉर। यानी मेकअप फॉर मतलब होता है कमी पूरा करना, कंपनसेट, ठीक है। नेक्स्ट है कॉम्पिटेंट। कॉम्पिटेंट मतलब होता है सक्षम या योग। क्या बोलते हैं? कॉम्पिटेंट मतलब होता है कॉम्पिटेंट। कॉम्पिटेंट मतलब होता है कैपेबल, योग या सक्षम, योग या सक्षम। क्या बोलते हैं? कॉम्पिटेंट। कॉम्प्लिएंट मतलब होता है आज्ञाकारी। कॉम्प्लिएंट मतलब क्या होता है? आज्ञाकारी यानी सबमिसिव।
कंप्लिएंट मतलब क्या हो जाएगा? आज्ञाकारी या सबमिसिव मतलब हो जाएगा आज्ञाकारी, ठीक है। कॉम्प्लिकेटेड मतलब होता है जटिल, ये तो कितना बार पूछा हुआ है। कॉम्प्लेक्स मतलब हो जाएगा जटिल या ये कठिन कह सकते हैं एक तरह से, कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है ना, जटिल या कॉम्प्लेक्स क्या बोल सकते हैं। कंप्लाई मतलब होता है पालन करना, किसी का बात मानना, वो भी मतलब होता है आज्ञा का पालन करना, ठीक है, वो भी मतलब आज्ञाकारी। कंपोज मतलब होता है संग्रह करना, कंपोज, कंपोज, कंपोजर जो होते हैं क्या करते हैं, किताब को या म्यूजिक को कंपोज करते हैं यानी संग्रह करते हैं। कलेक्ट मतलब होता है संग्रह करना, कंपोज मतलब क्या होता है संग्रह करना, या कलेक्ट मतलब होता है संग्रह करना। कंप्रीहेंड मतलब होता है समझना, यानी किसी चीज़ को अच्छी तरह से समझने के सेंस में आता है कंप्रीहेंड। जैसे पैसेज वगैरह होता है तो हम क्या करते हैं, यानी समझते हैं उसको, यानी अंडरस्टैंड करते हैं, क्या बोलते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं यानी समझते हैं उसको। कंसील मतलब होता है गुप्त या छुपाना, क्या बोलते हैं, सीक्रेट बोलते हैं, यानी हिडन, हिडन मतलब होता है छिपाना या गुप्त बोलते हैं। कंसील मतलब होता है छिपाना, हिडन मतलब होता है छिपाना या गुप्त करना। कंसेशन मतलब होता है रियायत, कंसेशन मतलब क्या होता है, कंसेशन मतलब कोई सामान बेचिए आपको कंसेशन, कंसेशन मिलेगा, क्या बोलते हैं, कंसेशन मिलेगा आपको, यानी रियायत मिलेगा, अलायंस मिलेगा आपको, क्या बोलते हैं, रियायत। एक तरह से कह सकते हैं ना आपको एक्स्ट्रा जो कमीशन कह सकते हैं, कंसेशन का मतलब हो जाएगा कमीशन कह सकते हैं, अलायंस क्या बोल सकते हैं, अलायंस। कंसाइज मतलब होता है संक्षिप्त करना, कंसाइज मतलब क्या हो जाएगा, संक्षिप्त करना। शॉर्ट मतलब हो जाएगा संक्षिप्त करना यानी छोटा करना, कंसाइज मतलब, ठीक है ना। कंक्लूड मतलब होता है समाप्त, समाप्त होना, क्या बोलते हैं, कंक्लूड मतलब होता है समाप्त होना, इंड मतलब ही होता है समाप्त हो जाना। कंक्लूड मतलब क्या हो जाएगा, इंड या समाप्त। कनकोटेड मतलब हो जाएगा मनगढ़ंत, कनकोक्टेड, कनकोक्टेड मतलब हो जाएगा मनगढ़ंत या डुबियस हो जाएगा। कोई चीज़ बना करके बोलते हैं, कोई कहानी को बना के बोलते हैं, कोई बात को, छोटी सी बात है उस चीज़ को हम बना बना के बोलते हैं, लंबा लंबा बोलते हैं, उसे बोलते हैं मन से गढ़ करके बोलना, ठीक है ना, उसे बोलते हैं कनकॉटेड। क्या बोलते हैं, कनकॉक्टेड यानी डुबियस, ठीक है ना। कनकरेंस मतलब होता है सहमति, कनकरेंस मतलब होता है सहमति यानी एग्रीमेंट भी होता है, क्या बोलते हैं, कनकरेंस या एग्रीमेंट मतलब होता है सहमति। कंडेम्ड मतलब होता है निंदा करना, कंडेम्ड मतलब क्या होता है, निंदा करना या क्रिटि यानी क्रिटिसाइज भी होता है या पनिश भी होता है। पनिश भी होता है किसी को निंदा करने के सेंस में या आलोचना करने के सेंस में, ठीक है ना। पनिश यानी क्रिटिसाइज, मतलब यहाँ पे क्रिटिसाइज, कंडेम का क्रिटिसाइज ही सूटेबल है। पनिश अगर हो सकता है यहाँ पे नहीं रहेगा क्रिटिसाइज तब हो सकता है। कंडेसेंडिंग होता है प्रोत्साहक ढंग से, प्रोत्साहक क्या बोलते हैं, कंडेंसेंडिंग, कंडेंसेंडिंग मतलब हो जाएगा प्रोत्साहक ढंग से। एक मिनट, क्या बोलेंगे यहाँ पे? कंडेंसेंडिंग मतलब हो जाएगा प्रोत्साहक ढंग से, ठीक है ना। पैट्रोनाइजिंग क्या बोलते हैं? पैट्रोनाइजिंग यानी किसी को मतलब सही तरीका से, सही तरीका से किसी को कोई चीज़ रिस्पेक्ट के साथ जो करते हैं ना, प्रोत्साहक ढंग से, उसी को बोलते हैं कंडेंसेंडिंग यानी पैट्रोनाइजिंग, ठीक है। नेक्स्ट है कंडेंसेशन, क्या बोलते हैं? कंडेंसेशन मतलब होता है नम्रता, आ गया यहाँ पे कंडेंसेंडिंग यानी पैट्रोनाइज हो जाएगा इसका, ये कंडेंसेशन का हो जाएगा कंडें कंडेंसेशन, क्या बोलते हैं? कंडे कंडेंसेशन हो जाएगा, कंडें कंडीसेशन, क्या बोलते हैं? कंडेंसेशन, कंडेंसेशन का हो जाएगा नम्रता, क्या बोलते हैं? कंडें कंडेंसेशन, कंडेंसेशन, कंडेंसेशन। यहाँ पे नाउन, वो तो नाउन है ऊपर वाला, चलिए डिस्टेन हो जाएगा। डिस्टेन मतलब क्या हो जाएगा? नम्रता हो जाएगा। डिस्टेन मतलब क्या हो जाएगा? नम्रता। यहाँ पे हो जाएगा कंडेंसेशन हो जाएगा, कंडेंसेशन, कंडें कंडीसेंशन, कंडीसेंशन, नम्रता या डिस्डेन कह सकते हैं। कंडोन मतलब होता है ध्यान न देना, कंडोन मतलब क्या होता है? ध्यान नहीं देना यानी ओवरलुक, थोड़ा बहुत उसको मतलब कम ध्यान देना, उसको बोलते हैं ध्यान नहीं देना यानी कंडोन कर देना, क्या बोलते हैं? ओवरलुक करना, ध्यान न देना। कॉन्फिडरेट मतलब होता है संधि करना, क्या बोलते हैं? कॉन्फिडरेट, कॉन्फिडरेट मतलब होता है संधि करना यानी कंबाइन कर लेना उसके साथ, यानी समझौता कर लेना, क्या बोलते हैं? कॉन्फिडरेट कर लेना या कंबाइन कर लेना। कन्फेस मतलब होता है कबूल करना, कन्फेस मतलब क्या होता है? कबूल करना। एडमिट मतलब ही होता है वही स्वीकार कर लेना, कबूल कर लेना, कन्फेस कर लेना। नेक्स्ट है कॉन्फिडेंशियल, गोपनीय यानी गुप्त रखना यानी सीक्रेट रखना, क्या बोलते हैं? कॉन्फिडेंशियल मतलब हो जाएगा सीक्रेट रखना यानी गुप्त रखना यानी गोपनीयता रखना। कॉन्फ्लेग्रेशन मतलब होता है आग, कॉन्फ्लेग्रेशन मतलब होता है आग या फायर बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं? कॉन्फ्लेग्रेशन यानी आग। कॉन्फ्लिक्ट मतलब होता है टकराव, क्लैश मतलब होता है टकराव, वही यानी तनाव कह सकते हैं, किसी से टकराव, जैसे झगड़ा मूड में होता है तो उसको टकराव होता है, उसी को बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट कर गया, टकराव यानी क्लैश कर गया। ये मगर यहाँ कुछ टकराने के भी सेंस में आता है, ठीक है ना, कोई दो गाड़ी टकरा जाना उसके सेंस में होता है टकराव हो जाना यानी क्लैश कर गया, ठीक है ना। उसके बाद में कन्फ्यूजन मतलब होता है अव्यवस्था, क्या बोलते हैं? यहाँ आदमी उदमी टकराना तो होता ही होता है, मैं यहाँ पे गाड़ी वाहन यानी कोई चीज़ यानी वजनदार या आप कहीं जगह टकरा जाते हैं, आप आपसे कोई टकरा जाता है, उसको उसके सेंस में यहाँ पे कन्फ्लिक्ट यानी क्लैश कर जाना। कन्फ्यूजन मतलब होता है अव्यवस्था, क्या बोलते हैं? कन्फ्यूजन मतलब क्या होता है? अव्यवस्था या मॉडल बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं? मॉडल, कन्फ्यूजन या मॉडल।
कॉन्ग्रीगेशन मतलब होता है मॉडल, उस मॉडल मतलब अव्यवस्था जहाँ पे शासन व्यवस्था सही नहीं है उसे बोलते हैं कन्फ्यूजन, अव्यवस्था या मॉडल उसके सेंस में भी है यहाँ पे। और कन्फ्यूजन मतलब होता है वो घबराने वाला भी सेंस में है यहाँ पे, मगर यहाँ पे अव्यवस्था के सेंस में है यहाँ पे, ठीक है ना, यहाँ पे मैनेजमेंट के सेंस में है। कॉन्ग्री-, कॉन्ग्रीगेशन मतलब होता है मंडली या समूह कह सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? कॉन्ग्रीगेशन मतलब होता है मंडली या समूह, असेंबली या मीटिंग, ठीक है ना, असेंबली या मीटिंग क्या बोल सकते हैं। असेंबली मतलब होता है वही सामूहिक, या मीटिंग मतलब होता है सामूहिक, या कंग्रीगेशन मतलब होता है सामूहिक, ठीक है ना, मंडली भी कह सकते हैं। कंग्रुए-, कंग्रुएंट मतलब होता है सर्वांगसम, यानी सब तरह से बराबर हो, उसे बोलते हैं सर्वांगसम, यानी कंग्रुएंट, यानी मैथ में पढ़ना है इसको। आइडेंटिकल मतलब होता है वही सर्वांगसम, क्या बोलते हैं, आइडेंटिकल मतलब होता है सर्वांगसम। कंग्रुअस मतलब होता है उपयुक्त, क्या बोलते हैं, कंग्रुअस मतलब होता है उपयुक्त, यानी बैलेंस मतलब होता है, कंग्रुअस मतलब होता है एक समान, उपयुक्त, क्या बोल सकते हैं, कंग्रुअस मतलब होता है एक समान या, अ, संतुलन, संतुलन में बोल सकते हैं, उसको बोल सकते हैं बैलेंस्ड, क्या बोल सकते हैं आप यहाँ पे, कंग्रुअस मतलब होता है उपयुक्त, बैलेंस संतुलन में या बैलेंस कह सकते हैं, ठीक है ना, कंग्रुअस यानी एक समान भी कह सकते हैं इसको यहाँ पे, ठीक है ना। कंजूरर मतलब होता है जादूगर, कंजूरर मतलब क्या होता है, जादूगर, यानी मैजिशियन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, मैजिशियन, यानी जो मैजिक दिखाता है उसे बोलते हैं मैजिशियन, यानी जादूगर, यानी कंजूरर भी बोल सकते हैं उसको। नेक्स्ट है कॉन-, कॉन्वाइजियर। कॉन्वाइजियर मतलब होता है विशेषज्ञ, जो कोई चीज़ को बारीकी से जांचता हो, परखता हो, उसी को बोलते हैं विशेषज्ञ। किसी भी चीज़ को, सोना चांदी डायमंड या किसी वस्तु को बारीकी से जांचता हो, परखता हो, उसी को बोलते हैं कॉन्वाइजियर, यानी विशेषज्ञ बोलते हैं। डिसर्निंग, क्या बोल सकते हैं, डिसर्निंग जज करना, क्या बोलते हैं, डिसर्निंग जज करना, यानी बारीकी से उसको जांचता परखना, उसे बोलते हैं डिसर्निंग जज करना, ठीक है। नेक्स्ट है कोनोट। कोनोट मतलब होता है भाव बतलाना, क्या बोलते हैं, भाव बदलाना, किसी के कोनोट करते हैं भाव बतलाते हैं, यानी कन्वे करते हैं, क्या बोल सकते हैं, कन्वे करना, यानी भाव बतलाना, उसको बोलते हैं कन्वे। कंसाइंशियस मतलब होता है कंसाइंशियस ईमानदार, क्या बोल सकते हैं, कंसाइंशियस मतलब होता है ईमानदार या ऑनेस्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। इसका सीनो क्या हो जाएगा, कंसाइंशियस का ऑनेस्ट हो जाएगा। यहाँ पे कंसाइंशियसनेस यानी चेतना, समझ, ठीक है ना, अवेयर, अवेयरनेस, क्या बोल रहे हैं, अवेयरनेस हो जाएगा, यानी समझ, चेतना, जागरूक कह सकते हैं। कंसाइंशियसनेस क्या बोल सकते हैं, कंसाइंशियसनेस बोल सकते हैं, चेतना, जागरूक या अवेयरनेस। नेक्स्ट है कंस्क्रिप्ट, कंस्क्रिप्ट मतलब ध-, भर्ती होने वाला। कंस्क्रिप्ट मतलब क्या होता है? भर्ती होने वाला। ड्राफ्ट, क्या बोल सकते हैं? ड्राफ्ट, भर्ती होने वाला कंस्क्रिप्ट बोल सकते हैं। ड्राफ्ट को बोलते हैं, क्या बोलते हैं? ड्राफ्ट। नेक्स्ट है कॉन्सिक्वेंस यानी परिणाम यानी रिजल्ट। क्या बोल सकते हैं? कॉन्सिक्वेंस मतलब क्या हो जाएगा? परिणाम या रिजल्ट। यहाँ पे कंस्क्रिप्ट मतलब होता है भर्ती होने वाला यानी ड्राफ्टी, क्या बोल सकते हैं? ड्राफ्टी। और यहाँ पे कॉन्सिक्वेंस मतलब हो जाएगा परिणाम या आउटकम या रिजल्ट कह सकते हैं।